नमस्कार मित्रों, स्वागत है आपका इस यूट्यूब चैनल पे। लंबित भर्तियों पर ऊहापोह में प्रतियोगी। मार्च और अप्रैल में प्रस्तावित पाँच परीक्षाओं को uppsc ने कर दिया था स्थगित। स्थिति ऐसी है फिलहाल कि कई भर्तियाँ जो कि चाहे चुनाव हो और या फिर पेपर लीक का मामला हो, उसमें सब भर्तियाँ फंसी हैं। uppsc का जो कैलेंडर था वो पूरी तरीके से बिगड़ गया है। नई भर्तियों को कराने भी में भी यूपीएस, यूपी, uppsc है वो अपने पाँव थोड़े से खींच रहा है, क्योंकि उनको भी पता है कि यदि अगर हमने परीक्षा कराई और इस बार भी कुछ गड़बड़ हो गई तो उनके पास जवाब देने के लिए नहीं बचेगा, इसलिए वो भी पूरा बैकअप लेकर ही परीक्षा कराएँगे। तो खबर देख लेते हैं पहले क्या है, फिर इस पर चर्चा करेंगे। तो उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग ने मार्च और अप्रैल में प्रस्तावित पाँच परीक्षाएँ स्थगित की थीं, जिनकी तिथि अब तक घोषित नहीं की गई है। वहीं आयोग ने पेपर लीक मामले में निरस्त की गई आर ओ ए आर ओ प्रारंभिक परीक्षा 2023 की पुनः पुनर्परीक्षा की तिथि पर भी कोई निर्णय नहीं लिया है। स्थिति स्पष्ट न होने पर परीक्षा, परीक्षाओं के लिए आवेदन करने वाले प्रतियोगी छात्रों में ऊपाओ की स्थिति बनी हुई है। तो साफ-साफ है कि जब तक बच्चे परेशान हैं क्योंकि उनके पास कोई आगे की परीक्षा तैयारी करने के लिए नहीं है, जिनकी उन्होंने तैयारी करी थी वो सब अटकी हुई हैं, तो उनके अंदर बड़ा ही निराशा है और बहुत कन्फ्यूजन है कि अब वो करे तो करे क्या। कई प्रतियोगी छात्रों की, की, अ, को पीसीएस प्रारंभिक परीक्षा के साथ आरओ एआरओ प्रारंभिक परीक्षा में भी शामिल होना है। उन्होंने दोनों परीक्षाओं के लिए आवेदन किए हैं, लेकिन किस परीक्षा की तैयारी करें पहले करें, इसे लेकर प्रतियोगी छात्र असमंजस की स्थिति में हैं। अभ्यर्थी चाहते हैं कि आयोग लंबित भर्तियों के आयोजन को लेकर शीघ्र निर्णय ले ताकि वे योजनाबद्ध तरीके से परीक्षाओं की तैयारी शुरू कर सकें। 11 फरवरी 2024 को हुई समीक्षा अधिकारी आरओ और सहायक समीक्षा अधिकारी एआरओ प्रारंभिक परीक्षा 2023 में पेपर लीक होने के कारण शासन ने यह निरस्त, परीक्षा निरस्त कर दी थी। हालाँकि आयोग ने परीक्षा निरस्त करने से संबंधित कोई नोटिफिकेशन अब तक जारी नहीं किया है और ना ही स्पष्ट किया है कि पुनर्परीक्षा कब कराई जाएगी। इस घटना के बाद आयोग ने मार्च और अप्रैल में प्रस्तावित पाँच परीक्षाएँ स्थगित कर दी थी। तो आप स्थिति आप जानते हैं, काफ़ी समय से ये मामला गर्म है छात्रों के बीच में, क्योंकि जब परीक्षार्थी जो तैयारी कर रहा है वो भी चाहता है कि जो परीक्षाएँ हैं उनमें कुछ ऐसा गैप हो या उसके पास एक पूरा मामला क्लियर हो, एक टाइम टेबल क्लियर हो कि मुझे पहले किस चीज़ की तैयारी करनी है और बाद में किस चीज़ की तैयारी करनी है। भले ही सभी परीक्षाओं में लगभग पेपर एक जैसा आता है, लेकिन फिर भी एग्जैक्ट पेपर नहीं आता और हर परीक्षा अपनी अलग प्रकार की सिचुएशन को लेकर आती है और अपनी अलग प्रकार की तैयारी को लेकर आती है। तो जो बच्चे हैं वो भी पर, कर, परेशान हैं, कन्फ्यूज़न में आ गए हैं कि करे तो करे क्या, ऐसा ना हो कि लगातार इतने पेपर लग जाएं कि हमको तैयारी का मौका ना मिल पाए। तो वो बच्चों की आयोग से मांग है कि जल्द से जल्द कोई या तो नया टाइम टेबल जारी किया जाए या फिर कोई भी एक प्रेस रिलीज़ कम से कम आना चाहिए कि जिसमें स्थिति क्लियर हो कि सबसे पहले परीक्षाएं कौन-कौन सी होने वाली है, जो स्थगित परीक्षाएं हैं क्या वो होंगी या नहीं होंगी। अगर ये पुरानी परीक्षाएं जो फंसी हुई हैं, अटकी हुई हैं, इनको कराएंगे तो क्या आगे की कोई परीक्षा को हटाना पड़ेगा या क्या पूरा अब आयोग सोच रहा है, इस पर बहुत बड़ा सवाल उठता है। और सबसे बड़ा सवाल जिस पर शायद पेपर में भी नहीं दिया गया और जिस पर हम लोग जल्दी नहीं सोच रहे हैं, वो है चुनाव। चुनाव के वजह से सबसे बड़ा मैटर तो चुनाव है। चुनाव की वजह से ये जो जितनी भी परीक्षाएं हैं अभी ये सारी की सारी फंसी हुई हैं। देखिए, आप ये सब जानते हैं कि जब केंद्र का चुनाव है और केंद्र की सरकार बदलती है तो बहुत सी चीज़ें इफ़ेक्ट होती हैं। तो आयोग भी अभी इस स्थिति में ही नहीं है, उसको नहीं पता कि सरकार किसकी बनेगी, तो वो भी एक पीछे, एक स्टेप पीछे होके चल रहा है कि मान लेते हैं हम आगे बढ़ जाते हैं और सरकार बदल जाती है तो कहीं कुछ नए नियम या कुछ नए कानूनों के साथ चीज़ें शुरू ना हो जाएं, या फिर अगर सरकार यहीं रहती है तो क्या वो इन्हीं चीज़ों को इसी हिसाब से बढ़ाना चाहती है या क्या होने वाला है। आयोग भी इस चीज़ के चिंतन पे है। तो आयोग फ़िलहाल शांत है, चुनाव ख़त्म होने दीजिए। जैसे ही चुनाव ख़त्म होंगे आप देखेंगे आयोग अपनी स्पीड पर फिर से वापस आ जाएगा। और सभी अधिकारी फ़िलहाल चुनाव में लगे हुए हैं, चाहे <clears throat> चपरासी हो चाहे I S P C S के बड़े बड़े अधिकारी हों, सबकी ड्यूटी कहीं ना कहीं लगी होती है और वहीं अधिकारी पेपर भी कराएंगे, वहीं अधिकारी आपके चुनाव भी करवा रहे हैं। इसीलिए फ़िलहाल चार जून तक तो कुछ भी उम्मीद आप लोग मत रखिएगा। चार जून के बाद ज़रूर आपको कुछ देखने के लिए मिलेगा और देखने के लिए मिलेगा तो वो चैनल पे ज़रूर आएगा और चैनल को सब्सक्राइब करेंगे तो आप अपडेटेड हमेशा बने रहेंगे। लास्ट तक आपने वीडियो देखी उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।